दिल्ली मेट्रों के वाइरल वीडियो में दिखी लड़की आई सामने दिल्ली मेट्रों में मिनी सकट पहन कर यात्रा करने वाली लड़की के ड्रेस पर सोशल मीडिया पर जोरदार बहस चल रही है और विजावेद के तरह कपड़े पहनने को लेकर इसके पक्ष और विपक्ष में खूब बाते हो रही है इसी बीच ट्वीटर पर भूचाल का कारड़ बनी लड़की ने सामने आकर अपना पक्ष भी रखा है रिदम चनाना नामक इस लड़की ने इसे अपनी आजादी से जोड़ा है एक टीवी चैनल को दी इंटर्वियू में चनाना ने कहा ये मेरी आजादी का मसला है चाहें मैं जैसे कपड़े पहनू चनाना ने कहा कि मैं ये पब्लिसिटी या मशूर होने के लिए नहीं कर रही हूँ लोग क्या कह रहे हैं इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है मैं रुपी जावेश से प्रभावित नहीं हूँ मुझे तो हाल तक ये भी पता नहीं था कि वो कौन है कुछ दिन पहले मेरी दोस्त ने उनकी तस्वीर दिखाई तब पता चला हाला कि चनाना ने कहा कि उसकी पसंद से उसके घरवाले काफी नाराज हैं उसके पडोसी उसे रोज धमकी देते हैं लेकिन लोग उसके बारे में क्या सोचते हैं इसकी मुझे कोई फिक्र नहीं है चनाना की कपड़ों को लेकर DMRC ने एक बयान भी जारी किया था और कहा था कि ऐसे कपड़े पहनने वालों पर कारिवाई हो सकती है इस बारे में पूछने पर चनाना ने कहा कि दिल्ली मेटरों के अंदर तो वीडियो ग्रॉफी पॉलिसी ही नहीं है DMRC खुद अपने नियम को ही भूल जा रहा है अगर उनको मेरे कपड़ों से दिक्कत है तो उनको लोगों से भी दिक्कत होनी चाहिए जिन्होंने ये वीडियो शूट किया है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें